जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सावन का महीना साल 2023 में कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा और इस साल सावन के कितने सोमवार के व्रत पड़ेंगे और उनकी तारीखें क्या रहेंगी। दोस्तों, इस साल अधिक मास पड़ने के कारण सावन एक माह का नहीं बल्कि दो माह का होने वाला है, इसीलिए इस बार सावन सोमवार के व्रत भी ज़्यादा पड़ेंगे। तो इस वीडियो में आपको सावन सोमवार व्रत की सही तारीख क्या-क्या है, इनकी जानकारी मिलेगी। इसके साथ ही हम जानेंगे कि सावन सोमवार व्रत का क्या महत्व है और इस व्रत को रखने से क्या फल मिलता है। साथ ही सावन सोमवार व्रत की संपूर्ण पूजा विधि भी बताऊंगी, इसलिए लास्ट तक इस वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन के महीने का विशेष महत्व है, क्योंकि सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा आराधना की जाती है। सावन का महीना भगवान शिव को अत्यंत ही प्रिय है। इस माह के प्रत्येक सोमवार के दिन भगवान शिव जी की पूजा करने से व्यक्ति को समस्त सुखों की प्राप्ति होती है। ऐसी मान्यता है कि सावन माह के सोमवार के व्रत जो व्यक्ति करता है उसकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। इन दिनों किया गया दान पुण्य एवं पूजन समस्त ज्योतिर्लिंगों के दर्शन के समान फल देने वाला होता है। मान्यता है कि इस महीने में भोलेनाथ अपने भक्तों की हर इच्छा पूरी कर देते हैं। खास तौर से सावन सोमवार व्रत करने वाले और उसकी विधिवत पूजन करने वाले जातकों को देवों के देव महादेव कभी भी निराश नहीं करते हैं। वैवाहिक जीवन की लंबी आयु और संतान की प्राप्ति या संतान की समृद्धि के लिए या जिनकी शादी नहीं हुई है उन्हें भगवान शिव अच्छे वर का वरदान देते हैं और जिनकी शादी हो चुकी है उन्हें सुखमय वैवाहिक जीवन का आशीर्वाद देते हैं। इसके अलावा सावन सोमवार का व्रत कुल वृद्धि, लक्ष्मी प्राप्ति और सुख सम्मान देने वाला होता है। इन दिनों में भगवान शिव की पूजा जब बेलपत्र से की जाती है तो भगवान अपने भक्त की कामना जल्द ही पूरी कर देते हैं। ऐसा माना जाता है कि भक्त मनोकामना पूर्ति के लिए सावन के सोमवार से आरंभ करके 16 सोमवार का व्रत रखते हैं। यदि आप 16 सोमवार का व्रत रखना चाहते हैं तो आप सावन के महीने से स्टार्ट कर सकते हैं। इस महीने में मुख्य रूप से शिवलिंग की पूजा की जाती है।
आपको बता दें कि सावन सोमवार का व्रत सूर्योदय से प्रारंभ करके तीसरे पहर तक किया जाता है। शिव पूजा के बाद सोमवार व्रत की कथा सुननी बहुत ही ज़रूरी होती है। व्रत करने वाले को दिन में एक ही समय भोजन करना चाहिए। आप सोमवार को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद ईशान कोण में पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें और एक लकड़ी की चौकी पर सफ़ेद वस्त्र बिछाकर भगवान शिव जी की मूर्ति या फोटो स्थापित करें। साथ ही आपके घर में शिवलिंग है तो उसे भी चौकी पर स्थान दें। आप अपने दाहिने हाथ में थोड़ा सा जल, पुष्प, अक्षत लेकर सावन सोमवार व्रत का संकल्प लें, या आप यदि 16 सोमवार के व्रत शुरू कर रहे हैं तो उसका संकल्प लें। आप संकल्प के समय अपनी मनोकामना भोलेनाथ से अवश्य कहें और आपका व्रत निर्विघ्न पूर्ण हो ऐसी प्रार्थना करें। अब हाथ में जो जल, पुष्प, अक्षत है उसे भोलेनाथ के आगे चढ़ा दें। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि सावन में भगवान भोलेनाथ के साथ साथ उनके पूरे परिवार की पूजा जरूर करनी चाहिए। सावन के व्रत में भगवान शिव जी के साथ गणेश जी, माता पार्वती, कार्तिकेय और नंदी जी की विधिवत पूजा करनी चाहिए। आप चाहें तो किसी भी शिव मंदिर जाकर पूजा कर सकते हैं। आप प्रत्येक सोमवार को शिवलिंग का दूध, दही, घी, शहद और शक्कर से अर्थात पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए। इसके बाद चंदन का तिलक लगाना चाहिए। फिर फूल, माला, बेलपत्र, आंकड़े का फूल, धतूरा, भांग और भस्म आदि अर्पित करें। इसके बाद पान, सुपारी, लौंग, इलायची, मेवा और सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं। धूप दीप जलाएं और वहीं बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। इसके बाद सावन सोमवार व्रत की कथा पढ़ें। आप चाहें तो शिव चालीसा, रुद्राष्टक या शिवाष्टक का पाठ कर सकते हैं। इसके बाद शिव जी की आरती करके पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, सावन के सोमवार के व्रत करने से व्यक्ति को दुखों में मुक्ति मिलती है और सुखों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, सावन सोमवार व्रत में आप शाम के समय भी शिव जी के आरती और भोग अवश्य लगाएं। इसके बाद ही आप भोजन ग्रहण करें। आप चाहें तो फलाहारी भोजन कर सकते हैं या एक अनाज का सेवन कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप सावन सोमवार के व्रत किस तरह रखना चाहते हैं। कुछ लोग पूरा दिन फलाहारी व्रत रखते हैं और अगले दिन सुबह व्रत का पारण करते हैं। तो इस तरह से आप सावन सोमवार के व्रत रख सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि साल 2023 में सावन का महीना कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा और सावन सोमवार व्रत की तारीखें क्या-क्या रहेंगी। दोस्तों, सावन मास इस बार अधिक मास के कारण 2 महीने का होने जा रहा है, इसीलिए इस साल सावन 4 जुलाई से शुरू होकर 31 अगस्त को समाप्त होगा।
साल 2023 में अधिक मास 18 जुलाई 2023 से शुरू होकर अधिक मास का समापन 16 अगस्त 2023 को होगा और इस साल सावन 4 जुलाई से 17 जुलाई तक रहेगा। ये सावन का कृष्ण पक्ष होगा और इसके बाद 18 जुलाई से अधिक मास शुरू होगा जो कि 16 अगस्त तक रहेगा। फिर इसके बाद 16 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक सावन मास का शुक्ल पक्ष चलेगा। चलिए अब जानते हैं सावन सोमवार व्रत की तारीखें क्या-क्या रहेंगी। दोस्तों, इस साल अधिक मास की वजह से सावन सोमवार के व्रत चार नहीं बल्कि आठ होंगे। इस बार sawan ka pehla somwar 10 जुलाई 2023 को पड़ेगा और सावन का दूसरा सोमवार 17 जुलाई 2023 को पड़ेगा। सावन का तीसरा सोमवार 24 जुलाई 2023 को पड़ेगा। सावन का चौथा सोमवार 31 जुलाई 2023 को पड़ेगा। सावन का पांचवा सोमवार 7 अगस्त 2023 को पड़ेगा। सावन का छठा सोमवार 14 अगस्त 2023 को रहेगा। सावन का सातवां सोमवार 21 अगस्त 2023 को पड़ेगा और सावन का आठवां सोमवार 28 अगस्त 2023 को रहने वाला है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।